और तर्क खतम हो जाए तो चीटते रहो चिलाते रहो आधनिय सभापती जी कॉंग्रेस के इतिहास का ये पहला मुका है जब लगातार तीन बार लगातार तीन बार कॉंग्रेस सोका आंकड़ा पार नहीं कर पाई है कॉंग्रेस के इतिहास में ये तीसरी सबसे बड़ी हार है तीसरा सबसे खराब प्रदर्शन है अच्छा होता कॉंग्रेस अपनी हार्च्विकार करती जनता जनार्दन के आदेश को सरांखों पर चड़ाती आत्ममंधन करती लेकिन ये तो कुछ शिर्शाथन करने में लगे हुए है और कॉंग्रेस और उसकी इकोसिस्टेम दिन रात बिजली जला करके हिंदुस्तान के नागरितों के मन में ये प्रस्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने हमें हरा दिया है आदेने सराप्रती जी ऐसा को हो रहा है मैं जड़ा अपने सामान जीवन के अनुगहों से बताता हूं कोई छोटा बच्चा साइकल लेके निकला है और अगर वो बच्चा गिर जाता है साइकल से लुड़क जाता है रोने लगता है तो कोई बड़ा व्यक्ति आकर के उसके पात पहुंच जाता है और उसको कहता है देखो चीटी मर गई देखो चीडिया उड़ गई अरे देखो तुम तो बहुत बड़िया साइकल चलाते हो अरे तुम तो गिर नहीं हो ऐसा करके उसका जराब मदभ ठीट करने के लिए प्रयास करते हैं उसका धान भटका करके उस बच्चे का मन बहला द तो आजकल बच्चे का मन बहला देखा काब चल रहा है और कॉंगरेस का कॉंगरेस के लोग और उनका इकोसिस्टीब कि आजकल कि मन बहला देखा काब कर रहा है कि आजने सभापती जी नाइंटीन एटीफोर को चुनाव को याद पीजिए उसके बाद इस देश में दस लोग सबागे चुना हुए है बस लोग सबागे चुना हुए है एटीफोर के बाद दस दस लोग सबागे चुना होने के बाव जी कॉंग्रेस जाइसों के आंकड़े को चुने ही पाई है इस बार किसी तरह नाइंटीनाइन निन्ना नबे के चक्कर में फसे गए हैं आदनिया समापती जी मुझे किस्सा याद आता है झाल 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 आजेने सभापती जी मुझे एक किस्छा याद आता है आजेने सभापती जी मुझे किस्छा याद आता है 99 मार्ष लेकर एक बालत कमंड में गूम रहा था और देखो कितने जादा मार्ष आये हैं तो लोग भी जब 99 सुनते थे तो स्थावाजी देते थे बहुत उसको हुसला बुलंद करते थे तो फिल्म के टीचर आये किस बात कि मिठाई बात रहे हो यह सो में से 99 नहीं लाया यह तो 543 में से लाया है अब उस बालक बुद्धी को कौन समझाएं कि तुमने तेल होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है कॉंग्रेस कॉंग्रेस के नेताओं के बयानों में यह बयान बाजी ने कि शोले फिल्म को भी पिछे छोड़ दिया है आप सब को सोले फिल्म के मौसी जी आद होगी तीसरी बार तो हा रहे हैं पर मौसी यह बात पर मौसी मोरल विट्रवी तो है ना अधाणियत खभापती जी तेरा रज्जो में जीरो सिट आई है अरे मोसी तेरा रज्जो में जीरो सिट आई है पर हीरो तो है ना अधाणियत सभापती जी अरे पार्टी की लुटिया तो यह अरे मोसी पार्टी अभी भी सांसे तो ले रही हैं पार्टी के लोगों को कहूंगा जनादेश को वाप्रजी जीत के जसन में मत दबाओ जनादेश को फर्जी जीत के नशे में मत दबाओ जसन में मत दबाओ इमामदारी से देश वाक्षियों के जनादेश को जरा समझने की कोशिश करो उसे स्विकार करो आधनिया सभावती जी मुझे नहीं पता कि कॉंग्रेस के जो साथी दल है उन्हों ने इस दुनाओं का विश्लेशन किया है कि नहीं किया है यह चुनाओ इन साथ्यों के लिए एक संदेश है आधनिया समापती जी अब कॉंग्रेस पार्टी 2024 से एक परजिवी कॉंग्रेस पार्टी के रुक से जानी जाएगी 2024 से जो कॉंग्रेस है वो परजिवी कॉंग्रेस है और परजिवी वो होता है जो जिस शरीर पर उस शरीर के साथ रहता है यह परजिवी उसी तो ही खाता है कॉंग्रेस भी जिस पार्टी के साथ गड़बंदन करती है उसी के वोट था जाती है और अपनी सयोगी पार्टी की इवत पर वो फलती भूती है और इसलिए कॉंग्रेस परजिवी कॉंग्रेस बन चुकी है मैं जब परजिवी कह रहा हूं तो तच्छों के आधार पर कह रहा हूं मैं कुछ आंकड़े आपके मादम से सदन को और इस सदन के मादम से देश के सामने रखना चाहता हूं जहां जहां भाजपा और कॉंग्रेस का सीधा मुकाबला था या जहां कॉंग्रेस मेजर पार्टी थी और साथी के पाद यह जो तींसिपे थी कॉंग्रेस का स्ट्राइक रेट सिर्फ पर स्रेफ 26 परसंट है 26 परसंट है लेकिन जहां किसी का पल्लू पकड़ करके चलते थे जहां वो जूनियर पार्टन थे किसी दल ने उनको कुछ दे दिया मोका ऐसे राज्यों में कॉंग्रेस जूनियर पार्टर दी उनका स्ट्राइक रेट 50 परसंट है और कॉंग्रेस की 99 सीटों में से ज्यादा पर सीटे उनके सयोगों ने उनको जिताया है और इसलिए मैं कहता हूं यह परजी भी कॉंग्रेस है सोला राज्यों में जहां कॉंग्रेस अकेले लड़ी वहां उसका वोर्ट शेर इस चुनाव में गिर चुका है आदानिय सभापती जी गुजराथ शत्तिशगर्ड और मध्यपदेश इन तीन राज्यों में जहां कॉंग्रेस अपने दम पर लड़ी और 64 में से 64 में सिरफ दो सीट जीत पाई है इसका साफ मतलब है कि इस चुनाव में कॉंग्रेस पूरी तरह परजिवी बन चुकी और अपने सरयोगी दलों के कंदे पर उन्होंने चड़ करके यह सीटों का आंकड़ा बढ़ाएं का आंकड़ाएं